Welcome everyone to this brand new video right here. और आज इस वीडियो के अंदर हम बनाने जा रहे हैं ये hamburger menu. So if I click right here, आप देखोगे कि इस तरीके से हमारा कुछ मेन्यू निकल के आता है। बहुत ही कूल यहाँ पे एनिमेशंस है और इस तरीके से ये यहाँ पे जाता है। आप यहाँ पे बैकग्राउंड कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। We have use this wallpaper right here और ये कुछ हम यहाँ पे बनाने वाले हैं। अब अगर हम इसको देखें तो this will be completely responsive. अगर आप देखो इसे छोटी स्क्रीन में भी देखोगे तो ये बिल्कुल ही अच्छे तरीके से यहाँ पे इस तरीके से काम करेगा and everything will going to work fine. ठीक है, तो हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे जाऊँगा मैं, यहाँ पे मेरा ब्लैंक स्क्रीन है, मैं अपने कोड एडिटर को खोल लेता हूँ। तो कोड एडिटर में बेसिकली दो फाइल्स मेरे पास हैं, html की और css की। तो पूरा जो कोड है हम सिर्फ HTML CSS में लिखने वाले हैं और इसके अंदर और कुछ दूसरा कोड नहीं होने वाला है। मैं एक यहाँ पे बॉयलर प्लेट ले लेता हूँ और यहाँ पे कोड ले लेता हूँ। टाइटल के अंदर मैं ले लूँगा नेविगेशन हैमबर्गर, ठीक है, हैमबर्गर नेविगेशन, और ये हो गया मेरा यहाँ पे। और मुझे लिंक करनी है css, तो वो भी मैं यहाँ पे लिंक कर दूँगा। तो उसके लिए यहाँ पे मैं कर दूँगा लिंक स्टाइल स्टाइल डॉट css, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे काम हो गया, ठीक है। अब नीचे आऊँगा और सबसे पहले मैं यहाँ पे इसका html लिख लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं एक डिव बनाऊँगा जिसका नाम होगा नेविगेशन, ठीक है। नेविगेशन के अंदर मेरा एक एच वन होगा जिसकी एक क्लास तो होगी लोगो, ठीक है। और यहाँ पे हम एक स्पैन लेंगे, स्पैन के अंदर हम एच लेंगे और उसके बाद टी टी लेंगे, that's our Hindi tech tutorials, और यहाँ पे डॉट लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम इनपुट लेंगे और इनपुट के अंदर टाइप जो होगा हमारा वो होगा चेक बॉक्स, और क्लास जो होगी that will be nav and that will be check box, ठीक है। क्लास होगा नेव चेक बॉक्स और आईडी यहाँ पे होगा टोगल बीटीएन, टोगल बीटीएन, ठीक है। आ, ये हम करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे और लेबल यहाँ पे बेसिकली ये होगा लेबल, ठीक है, लेबल लगाएंगे और लेबल में फोर में होगा हमारा टोगल बीटीएन, ठीक है। और लेबल के आ, अंदर इसके अंदर हम यहाँ पे क्लास भी डिफाइन करेंगे। क्लास होगा यहाँ पे नेव बटन, नेव बटन, ठीक है। नेव बटन के बाद यहाँ पे स्पैन होगा, स्पैन के अंदर मैं ले लूँगा क्लास क्लास हो जाएगी नेव आइकन और इसके अंदर हमारा एंड एन बी एस पी हम यहाँ पे डालेंगे एंड एन बी एस पी ठीक है, और सेमी कॉलन ठीक है। तो ये चीज़ें हम यहाँ पे बेसिकली लेंगे, एक हम यहाँ पे ब्लैंक स्पेस यहाँ पे छोड़ रहे हैं आ, तो ये सारी चीज़ें हमारी हो जाएगी, ठीक है। अब लेबल के नीचे हम एक डिव को लेंगे जिसका नाम होगा नेव बैक नेव बैकग्राउंड, ठीक है, और इसके अंदर होगा हमारा एंड एन बी एस पी, ठीक है, एंड एन बी एस पी होगा, ठीक है। और आ, इसके नीचे आएंगे हम नेव, नेव इसके अंदर हम लेंगे और नेविगेशन नेव जो ये वाला जो नेव हम ले रहे हैं बेसिकली ये हमारा नेविगेशन होगा। ऊपर वाला जो हमने लिखा हुआ है वो सारा हमारा टॉगल बटन के लिए हमने किया हुआ है। ये हमारा जो नेविगेशन आप देख रहे हो क्लिक करने पे जो निकल के आ रहा है वो सारा यहाँ पे इसका कोड हम लिखेंगे, ठीक है। इसके अंदर हम यूएल लेंगे, यूएल के अंदर हम क्लास लिखेंगे, क्लास होगी नेव लिस्ट, ठीक है, और यूएल के अंदर हम जाएंगे और इसके अंदर होगा एल आई, ठीक है, एल आई के अंदर होगा ए और एच रेफ यहाँ पे हम ले लेंगे हैश और ए के अंदर होगा होम, ठीक है, और इसके बाद क्लास होगा menu. This will be something menu हम लेंगे। इसी तरीके से हमें मल्टीपल लेना है तो मैं इसको कॉपी कर लूँगा, ठीक है। यह होम हो गया, इसको मैं कर दूंगा अबाउट, ठीक है, और ये हमारा हो जाएगा सर्विसेज और ये हमारा हो जाएगा प्रोजेक्ट, ठीक है, और ये हमारा हो जाएगा कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो इसको मैं कर देता हूँ सेव और ये हमारा कोड जो है वो कंप्लीट यहाँ पर हो चुका है। यही हमें इतना चाहिए। मैं लाइव अगर इसका देखता हूँ तो यहाँ जाके देखूँगा मैं, ये मेरा कोड है। मैं एक बार रिफ़्रेश इसको कर लेता हूँ, आप देखोगे कि यहाँ पे मेरा कुछ आ, कोड यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब ये अभी हमें बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे ऐड करनी है। There is a lot of things which we have to put in here, ठीक है। तो वो हम अब लिखना यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैं जाऊँगा अपने कोड एडिटर में और स्टाइल डॉट css के अंदर जाकर मैं अपना कोड लिखना स्टार्ट करूँगा। मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं इस साइड ले लेता हूँ और ये वाला जो कोड है इसको इस साइड ले लेता हूँ और स्टाइल डॉट css के अंदर चले जाता हूँ, ठीक है। स्टाइल डॉट css के अंदर जाके सबसे पहले तो मैं क्या करूँगा, मैं स्टार लगाऊंगा और स्टार के अंदर यहाँ पे पैडिंग जो है, पैडिंग कर दूंगा ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद मार्जिन जो है वो मार्जिन हो जाएगी अगेन ज़ीरो। उसके बाद बॉक्स साइजिंग हो जाएगी that will be border बॉक्स, ठीक है, बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स हो जाएगी। तो बेसिकली जो स्टार होता है ना, ये html के जितने भी एलिमेंट्स हैं ना, उसमें हमने सब पे ये प्रॉपर्टीज़ अप्लाई कर दी। ये बेसिकली इसका मतलब ये होता है। फिर हमारा जो नेक्स्ट होगा वो होगा बॉडी टैग, ठीक है, बॉडी टैग होगा, ठीक है। बॉडी टैग के अंदर क्या करेंगे हम, इसके अंदर हम लेंगे फॉन्ट फैमिली लेंगे और फॉन्ट फैमिली हम सैन सेरिफ ले लेंगे, ठीक है। आ, उसके बाद लाइन हाइट जो है that will be one point five, ठीक है। लाइन लाइन हाइट हम वन पॉइंट फाइव पिक्सल ले लेंगे। और इसके बाद इसके बाद हम यहाँ पे बैकग्राउंड इमेज जो है वो ले लेंगे। तो बैकग्राउंड इमेज का जो पाथ है वो मैंने यहाँ पे कॉपी कर रखा है, तो वो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, है ना। ये हमारा बैकग्राउंड फाइल का ब्रैकेट के अंदर हमें लिखना होगा, ठीक है। इसको करता हूँ सेव। यहाँ पे सब कुछ मिक्स मैच हो गया है। एक्चुअली हमें इसका जो फोल्डर है ना उसके अंदर जाना है, ठीक है। तो I think this should work fine. Let me quickly check कि background image image dot J P G. Okay, let me see why it's not working. Okay, मुझे यहाँ पे यू आर एल लगाना होगा ना, ठीक है। तो ये यू आर एल लगाया तो ये जो मेरी इमेज है वो यहाँ पे आने लग गई है, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे व्यू सोर्स करता हूँ और व्यू सोर्स में अगर मैं देखता हूँ तो यहाँ पे बैकग्राउंड में मेरी जो इमेज है वो विजिबल है। अब ये इमेज जो है बहुत ज़्यादा जूम हो रही है, बट नो वरीज, इसको हम फिक्स कर लेंगे, उसकी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आ, इसको मैं छोटा करके फिक्स कर देता हूँ, एक सेकेंड। ओके, तो यहाँ पे बैकग्राउंड इमेज को सेट करने के लिए हमें क्या करना होगा, बैकग्राउंड इमेज को सेट करने के लिए हमें बैकग्राउंड साइज़ बैकग्राउंड साइज़ नहीं, बैकग्राउंड कलर नहीं, बैकग्राउंड साइज़ यहाँ पे सेट करना होगा। बैकग्राउंड साइज़ हम ले लेंगे कवर, हाँ ठीक है। कवर करते ही हमारी इमेज की फिक्स हो जाएगी। और उसके बाद बैकग्राउंड पोजीशन जो है वो हम ले लेंगे सेंटर, ठीक है। तो ये दो काम हमें यहाँ पे करने होंगे बॉडी के लिए। अब बॉडी के बाद नीचे आऊँगा मैं और लोगों के लिए यहाँ पे मैं ट्राई करूँगा। लोगों का सबसे पहले फॉन्ट साइज़ होगा, font size will be 40 pixel, ठीक है। और उसके बाद ये जो पैडिंग है that will be forty pixel, ठीक है। हम्म, ये हमारे यहाँ पे जो है ये ये कॉपी हो रहा है बिकॉज ये दो बार है, but if we you see like this तो it will gonna look perfect here.
देन uh, इसके बाद हम डॉट लोगो के बाद नीचे आएंगे और डॉट लोगो स्पैन में हम not dot dash span span के अंदर हम लिखेंगे। लोगो स्पैन के अंदर हम जो कलर है वो बेसिकली दे देंगे रेड, ठीक है। तो ये हमारा जो एच टी टी का जो कलर है ये यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखने लगेगा, ठीक है। और सिर्फ हमें ये कलर ही यहाँ पे देना है। और उसके बाद नेक्स्ट जो होगा that will be dot navigation, ठीक है। डॉट नेविगेशन, डॉट नेविगेशन को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे। Let me see if I am writing everything correct. Yes, dot navigation हम यहाँ पे ले लेंगे एकदम, ठीक है। और नेविगेशन के अंदर होगा हमारा पोजीशन रिलेटिव, पोजीशन रिलेटिव, ठीक है। पोजीशन रिलेटिव हम यहाँ पे ले लेंगे और डॉट नेव का जो चेक बॉक्स है उसको हम यहाँ पे टारगेट करेंगे और इसमें हम ले लेंगे डिस्प्ले नन, ठीक है। चेक बॉक्स के अंदर डिस्प्ले ले लेंगे नो नन, है ना। तो ये हमारा यहाँ पे ये हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट है हमारा वो होगा हमारा नेव बटन। इसके बाद नेक्स्ट हमारा नेव बटन होगा। नेव बटन के अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसकी विड्थ लेंगे, ठीक है। विड्थ हो जाएगी हमारी 70 पिक्सल। आ, उसके बाद हमारी हाइट हो जाएगी, हाइट हो जाएगी सेवेंटी पिक्सल और बॉर्डर रेडियस हमारा हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। उसके बाद बैकग्राउंड हो जाएगा, बैकग्राउंड हो जाएगा हैश एफ एफ एफ, ठीक है। उसके बाद पोजीशन हो जाएगी हमारी, पोजीशन विल बी फिक्स्ड, ठीक है। पोजीशन फिक्स्ड हो जाएगी, टॉप से हो जाएगा 40 पिक्सल, राइट से हो जाएगा 40 पिक्सल, ठीक है। जेड इंडेक्स हो जाएगा, जेड इंडेक्स हम यहाँ पे लगा देंगे 1000, ताकि ये सबसे हमारा जो है वो टॉप पे आ जाए। 1000 विल बी राइट, ठीक है। आ, उसके बाद बॉक्स शेडो जो है वो हम यहाँ पे लेंगे 0 10 पिक्सल 30 पिक्सल और उसके बाद यहाँ पे हमारा होगा R G B A. R G B A के अंदर हम लेंगे zero comma zero comma zero comma zero point one, ठीक है। तो ये हमारा बॉक्स शेडो का सेटिंग्स होगा। उसके बाद टेक्स्ट अलाइन हम करेंगे, दैट विल बी सेंटर, ठीक है। और उसके बाद जो कर्सर हमारा होगा, कर्सर हमारा जो होगा दैट विल बी पॉइंटर, ठीक है। और ट्रांजिशन जो है, ट्रांसफॉर्म नहीं, ट्रांजिशन, ठीक है, ट्रांजिशन होगा हमारा ऑल और यहाँ पे 0.2 सेकेंड, ठीक है। तो किया मैंने सेव, तो यहाँ पे हमारा ये जो नया बटन है वो हमने यहाँ पे इस तरीके से कुछ बिल्ड कर लिया है, है ना। तो ये हमारा सिर्फ हमने नैव बटन जो है उसको यहाँ पे बिल्ड किया है। अगर आप देखोगे हमारा जो ओरिजिनल जो था इसके अंदर कुछ इस तरीके से डॉट्स मिल रहे थे, तो ये हमारा नैव बटन है, ठीक है। और भी हमें इसके अंदर चीज़ें करनी है और चेंजेस करने हैं तो वो हम अब यहाँ पे करेंगे, ठीक है। अब आएंगे हम यहाँ पे और नैव बैकग्राउंड को टारगेट करेंगे, ठीक है। नैव बैकग्राउंड के अंदर हम विड्थ ले लेंगे, that width will be 60 pixel, ठीक है। Height will be 60 pixel again. Border radius will be, border radius will be 50%, border radius will be 50%. Uh, background image will be uh, radial gradient, ठीक है, radial gradient hash four C zero five six one और इसके बाद hash double zero three four nine four, ठीक है। ये हमारा बैकग्राउंड इमेज का जो बैकग्राउंड होगा वो वो होगा, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड किसके लिए है? ये बैकग्राउंड है हमारा जो नेविगेशन को क्लिक करने के बाद जो एरिया आ रहा है उसके लिए। इसकी जो है पोजीशन वो हम लेंगे फिक्स्ड, ठीक है, फिक्स्ड पोजीशन लेंगे और टॉप से लेंगे हम 45 पिक्सल, राइट से हम लेंगे 45 पिक्सल, ठीक है। और Z index हम यहाँ पे लेंगे वन थाउजेंड, ठीक है, वन थाउजेंड, ठीक है। इसको हम यहाँ पे टू थाउजेंड कर देंगे क्योंकि ये हमें उससे भी टॉप पे चाहिए, so that will be two thousand, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा। और यहाँ पे ट्रांजिशन जो होगा, ओके, not transform, transition, ठीक है, transition will be all zero point five और cubic Bezier, cubics not cubics, it will be cubic, ठीक है, क्यूबिक बेजियर। और इसके अंदर हम कुछ नंबर्स डालेंगे zero point eight six comma zero Comma zero point zero seven comma one, ठीक है। तो ये हमारा ट्रांजिशन होगा, ठीक। तो ये हमारा नया बैकग्राउंड के लिए पूरा हम यहाँ पे ट्रांजिशन करेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब हम नेव बार के लिए यहाँ पे कोड लिखेंगे, ठीक है। तो just give me a second, nav bar यहाँ पे नेव बार, ठीक है, डॉट नेव बार के लिए हम यहाँ पे कोड लिखेंगे। Height will be, height will be hundred V H, ठीक है, हाइट हंड्रेड वी एच लिखेंगे। आ, ये हमारी किसकी हाइट है, ये हमारा जो नेव बार है उसकी हाइट है, ठीक है। इसकी जो पोजीशन होगी that will be fixed, हाँ position will be fixed. Top से हमको लेना है ज़ीरो और उसके बाद लेफ्ट से हमको लेना है दैट विल बी ज़ीरो। उसके बाद टॉप लेफ्ट ज़ीरो हो गया। फिर जेड इंडेक्स हम ले लेंगे यहाँ पे, दैट विल बी फिफ्टीन हंड्रेड, ठीक है। और बैकग्राउंड कलर हम यहाँ पे ले लेंगे hash seven F five A eight three, ठीक है। ये हमारा बैकग्राउंड कलर हो जाएगा और यहाँ पे हम बैकग्राउंड इमेज डाल देंगे और यहाँ पे हो जाएगा हमारा लीनियर ग्रेडियंट, और लीनियर ग्रेडियंट के अंदर हमारा होगा थ्री वन फाइव डिग्री पे हमको इसको लेना है और उसके बाद कॉमा यहाँ पे लगाना है और जो कलर है वो hash seven F five A eight three से स्टार्ट करना है, ठीक है। ये ज़ीरो परसेंट से स्टार्ट होगा और यहाँ पे कॉमा लगाकर hash one double five nine eight A हमें करना है और ये कहाँ तक जाएगा, this will go up to seventy four percent, ठीक है। इसको मैंने किया सेव और आप देखोगे कि यहाँ पे सब कुछ अभी गड़बड़ गड़बड़ दिख रहा है, but don't worry about it, इसको भी हम फिक्स करेंगे आगे जैसे जैसे हम कोड को लिखेंगे, ठीक है। आ, ये हमारा हो गया बैकग्राउंड के लिए। यहाँ पे हम नेक्स्ट जो है वो ले लेंगे ओपेसिटी, ठीक है। ओपेसिटी हमारी हो जाएगी ज़ीरो, विजिबिलिटी हम कर देंगे इसकी हिडन इनिशियली, ठीक है। और विड्थ इसकी हम करेंगे दैट विल बी ज़ीरो और इसके बाद ट्रांजिशन हम इसमें करेंगे ऑल ज़ीरो पॉइंट एट सेकेंड और क्यूबिक बेजियर, ठीक है, cubic Bezier, not cubics, that will be cubic, ठीक है। और ये जो नंबर्स होंगे वो मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, सो आप इन्हें यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे नंबर्स होंगे। तो ये हमारा नेव बार का सारा इस तरीके से कंटेंट होगा। और नेव बार का कंटेंट के बाद हम अब जाएंगे नेव लिस्ट में और नेव लिस्ट का कंटेंट यहाँ पे हम लिखेंगे। डॉट नेव लिस्ट का स्टाइल हम यहाँ पे लिखेंगे। नेव लिस्ट के अंदर हम यहाँ पे लिखेंगे पहले सबसे पहले पोजीशन। पोजीशन हमारी होगी एब्सोल्यूट, ठीक है, क्योंकि हम इसको एब्सोल्युटली पोजीशन करना चाहते हैं। एब्सोल्यूट के बाद टॉप जो होगा दैट विल बी 50% और लेफ्ट जो होगा दैट विल बी 50%, ठीक है। ट्रांसफॉर्म यहाँ पे हम करेंगे, ट्रांसफॉर्म हम यहाँ पे करेंगे ट्रांसलेट, ट्रांस, ट्रांसलेट, ठीक है, और वो हो जाएगा हमारा minus fifty percent comma minus fifty percent, ठीक है, हमारा ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। यहाँ पे लिस्ट स्टाइल हमारी हो जाएगी दैट विल बी नन, ठीक है, और उसके बाद टेक्स्ट अलाइन यहाँ पे हो जाएगा दैट विल बी सेंटर, और उसके बाद text align will be centre. इसके बाद विड्थ हमारी हो जाएगी दैट विल बी 100%, ठीक है। सो ये हमारा नेव लिस्ट हो जाएगा यहाँ पे और विड्थ हमारी हो जाएगी 100%, है ना। तो ये सारा चीज़ हमने यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद अभी अभी काम हुआ नहीं, अभी हमें बहुत सारी चीज़ें करना बाकी है, ठीक है। अब हम सबसे पहले मेन्यू को टारगेट का टारगेट करेंगे, डॉट मेन्यू को टारगेट करेंगे और मेन्यू के अंदर हम लिखेंगे डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक, ठीक है। डिस्प्ले हमारा हो जाएगा इनलाइन ब्लॉक, फॉन्ट साइज हमारी हो जाएगी 20 पिक्सल, ठीक है। फॉन्ट वेट हमारा हो जाएगा दैट विल बी 300 और उसके बाद कलर हो जाएगा हैश एफ एफ एफ, ओके। उसके बाद पैडिंग हमारी हो जाएगी 20 पिक्सल, उसके बाद टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म हमारा हो जाएगा अपर केस, ठीक है। टेक्स्ट डेकोरेशन हमारा हो जाएगा नन और ट्रांजिशन <coughs> ऑल 0.4 सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा कंटेंट रहेगा। एक्चुअली ये सब कुछ अभी यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। अगर मैं ऐसा करता हूँ तो आपको आई थिंक ये जो चीज़ है वो दिखाई देगी। जस्ट गिव मी अ सेकेंड।
ठीक है, ये अभी कुछ इस तरीके से हमारा कंटेंट निकल के यहाँ पे आ रहा है। आ, तो just wanted to show you कि ये कैसा दिख रहा है। इसको मैं रिफ़्रेश करता हूँ, तो वो वहीं पे है, but you got the idea कि ये कैसे हो रहा है। ठीक है, ये इस तरीके से निकल के आ रहा है। मैं इसको वापस से सभी कंटेंट को कमेंट हटा देता हूँ ताकि मेरा कंटेंट वापस से बैक पे चले जाए। ठीक है, तो ये हमारा मेन्यू का हमने काम यहाँ पे कर दिया है। मेन्यू के बाद हम नीचे आएंगे और डॉट मेन्यू को मेन्यू हवर हम करेंगे। ठीक है, मेन्यू हवर हम करेंगे और मेन्यू हवर के अंदर हमारा सबसे पहले कलर होगा, colour will be hash A two seven five F seven. ठीक है, ये होगा। और ट्रांसफॉर्म जो होगा that will be translate हम करेंगे एक्स और वो होगा टेन पिक्सल। ठीक है, तो ये मेन्यू पे हवर करने का जो इफेक्ट है वो हमारा ये होगा। ठीक है, तो ये जब भी यहाँ पे एक्चुअली वापस अब हाइड हो गए, जब हवर करते हैं ना तो जो हमारे मेन्यू के जो आइटम्स हैं वो कैसे दिखाई देते हैं उस टाइम पे कैसा होगा, तब ये हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे। इसके बाद नीचे आके डॉट नेव डॉट नेव के अंदर हम जाएंगे, नेव चेक बॉक्स, और यहाँ पे हम करेंगे चेक्ड नेव बॉक्स और इसके अंदर हम करेंगे चेक्ड, और फिर हमारे पास हमें यहाँ पे लगाना होगा ये वाला आइकन, टिल्ड वाला आइकन लगाना होगा नेव, और फिर यहाँ होगा बैकग्राउंड। ठीक है, और इसके अंदर दो प्रॉपर्टीज़ हम यहाँ पे लगाएंगे। ठीक है, सबसे पहले होगी ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म, ठीक है, और इसको हम करेंगे स्केल। बेसिकली स्केल क्या करता है, हल्का सा है ना उसको जूम करता है 1.6। ठीक है, और इसी तरीके से हम ट्रांसफॉर्म करेंगे और इसको करेंगे ट्रांसफॉर्म 1.6 करेंगे और transform I think we will just going to will just need this one. ठीक है, इसको हम इतना ही छोड़ देंगे and we are done for this. ठीक है, फिर हम आएंगे नेव चेक बॉक्स और यहाँ पे हो जाएगा चेक्ड। ठीक है, चेक्ड, और फिर हम टिल्ड का आइकन लगाएंगे और यहाँ पे हम ले लेंगे नेव बार, नेव बार ले लेंगे और यहाँ पे हम लगाएंगे opacity will be, opacity will be one, okay, और visibility, visibility will be visible. ठीक है, और विड्थ will be hundred percent. ठीक है, तो ये हमारा इसके अंदर का जो कंटेंट है वो सारा हम यहाँ पे इस तरीके से लिखेंगे। ठीक है, let me quickly check if I am writing everything wrong. Yes, I think everything is correct right now. अब इसके नीचे हमारा जो नेक्स्ट काम होगा वो होगा डॉट नेव आइकन, ठीक है, डॉट नेव आइकन लगाएंगे। पोजीशन जो है, पोजीशन यहाँ पे होगा हमारा रिलेटिव, और उसके बाद मार्जिन टॉप जो होगा that will be 35 pixel, ठीक है। आ, ये हमें यहाँ पे करना है। उसके बाद dot nav icon, dot nav icon हम यहाँ पे करेंगे, और उसके बाद नेक्स्ट जो होगा हमारा डॉट नेव आइकन, नेव आइकन, और ये होगा हमारा बिफोर, सूडो एलिमेंट हमारे यहाँ पे होगा, और डॉट नेव आइकन हम वापस से लेंगे, और ये होगा हमारा आफ्टर, ठीक है। तो ये दोनों होंगे। और इसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे, एक्चुअली यहाँ पे भी कॉमा, हाँ ठीक है, हमने सही लिख रखा है, है ना। यहाँ पे हम विड्थ दे देंगे, विड्थ will be 40 pixel, है ना। इसके बाद हाइट will be 3 pixel, और background will be, background will be black, ठीक है। और display will be inline block, है ना। ये सारी हमारी चीज़ें यहाँ पे होगी, ठीक है। आ, <clears throat> इसके बाद हम आएंगे नीचे और यहाँ पे हम लेंगे डॉट नेव आइकन बिफोर, ठीक है, कॉमा नेव आइकन यहाँ पे होगा हमारा आफ्टर, ठीक है। बिफोर आफ्टर के लिए हम एक्सप्लिसिटली कुछ यहाँ पे चीज़ें सेट करेंगे, जैसे कि सबसे पहले हमारा जो कंटेंट होगा इन दोनों के लिए, कंटेंट जो होगा हमारा that will be empty content, है ना। पोजीशन जो होगी हमारी that will be absolute, absolute, और उसके बाद लेफ्ट से हमारा होगा ज़ीरो, और उसके बाद ट्रांजिशन जो होगा हमारा not transform, transition, transition, transition होगा हमारा ऑल ज़ीरो पॉइंट टू सेकेंड, ठीक है। uh, इतना होगा हमारा। और नेव आइकन बिफोर के लिए हम कुछ और प्रॉपर्टीज़ हमें uh, चाहिए होगी, तो वो हम अलग से लिखेंगे सिर्फ नेव आइकन बिफोर के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम नेव आइकन बिफोर को टारगेट करेंगे और नेव आइकन बिफोर में हम टॉप में माइनस, माइनस टेन पिक्सल यहाँ पे दे देंगे, ठीक है। तो ये हमारा बिफोर हो गया। और आफ्टर के लिए हम फिर अलग से करेंगे, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ ऐसा एज it is, और यहाँ पे मैं कर दूँगा आफ्टर और यहाँ पे हम ये पॉजिटिव रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक इतना ही चेंज होगा और उसके बाद ठीक है 137 है। नेक्स्ट हमारा जो होगा that will be dot nav button, hover करेंगे हम, ठीक है। और हवर के बाद इसके अंदर जो होगा that will be nav icon before, ठीक है, नेव आइकन बिफोर। और इसके अंदर हम टॉप से टॉप से ले लेंगे माइनस ट्वेल्व पिक्सल, ठीक है। और सिमिलरली ये बिफोर है, इसका हमें आफ्टर करना है, ठीक है। तो यहाँ आऊँगा मैं, इसको नीचे करूँगा और यहाँ पे आफ्टर करेंगे और ये हमारा हो जाएगा पॉजिटिव, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व पिक्सल, ठीक है। अब नेक्स्ट जो होगा वो हमारा होगा डॉट नेव डैश चेक बॉक्स, ठीक है, चेक बॉक्स चेक्ड प्लस, ठीक है, dot nav button, nav button, उसके बाद डॉट नेव आइकन, ठीक है। और इसका जो बैकग्राउंड होगा, बैकग्राउंड होगा दैट विल बी ट्रांसपेरेंट, ठीक है, background will be transparent. So that is something जो हमें यहाँ पे करना होगा। इसको मैं सेव करता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ तक कंप्लीट हो गया है। Now only there are two properties जो हमको अप्लाई करनी होगी and will be ready to go, ठीक है। और सबसे पहले हम क्या करेंगे उसके लिए नेव और चेक बॉक्स जो है हमारा, check box checked plus dot nav button, okay, इसके अंदर हम लेंगे नेव आइकन बिफोर, ठीक है, नेव आइकन बिफोर। ये इसके अंदर हमें कुछ प्रॉपर्टीज़ डालनी होगी और सबसे पहले हम इसमें ले लेंगे टॉप से ज़ीरो, ओके। ना गाइस बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे समझ में नहीं आ रही होगी, but don't worry about it, ठीक है। ये कुछ एडवांस css की प्रॉपर्टीज़ हैं और बहुत सारा css 3 का यहाँ पे कंटेंट है, ठीक है। 135 डिग्री हम इसको यहाँ पे ले लेंगे, ओके। तो ये हमारा हो जाएगा। और फिर <clears throat> फाइनली मैं नीचे आऊँगा और नीचे आकर डॉट, या ये तो सेम ही होगा, ठीक है, बिफोर हुआ और ये यहाँ पे ऊपर वाला जो इसका सेम ही होगा, ये यहाँ पे एक्चुअली ये बिफोर है और ये आफ्टर हमें यहाँ करना है, ठीक है। और ये सेम होगा, टॉप ज़ीरो होगा, रोटेट 135 डिग्री होगा, ठीक है। इसको मैंने सेव किया और ये कोड हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। ओके, सो यहाँ पे आई थिंक एक हमने प्रॉब्लम की है और ये ये है कि यहाँ पे हमने चेक बॉक्स जो है ना इसकी स्पेलिंग गलत लिख रखी है, तो चेक बॉक्स वाली जो भी प्रॉपर्टीज़ है वो वहाँ पे अप्लाई नहीं हो रही थी। मैं सिर्फ इसको स्विच करता हूँ, इसको सेव करता हूँ और आप देखोगे कि सब कुछ जो है वो ठीक से यहाँ पे काम करने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये कंप्लीट हो चुका है। इस पर मैं हवर करता हूँ, इसको मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ तो कुछ इस तरीके से दिखता है और इस पर क्लिक करने पे हमारा नेविगेशन कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई देता है, ठीक है। तो guys that's it for this video. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और ये था हैमबर्गर नेविगेशन। अगर आपको कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन, कोई भी इशू हो, you can always ask me in the comment section. And that's it for this video. Thank you so much for watching and I will going to see you guys in next video. Bye bye.